सो हेलो विवान गाईज सर्मादीव राधी राधी कैसे हो आप सब लोग गाईज आई होप आप सभी लोग अच्छे होगर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगी सो गाईज आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आगी हूँ आपकी लाइफ में कौन से बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं तो यहाँ पर आपके सामने दोनों ही पाल्स हैं इनर पावर डिवाइन फादर की अनर्जिज़ नें भगवान शेव हैं यहाँ पे और अगर आपके देट ऑफ पर्थ इन में सी आती है तो आपके लिए फर्स पाईल और यहाँ पे हैं सेकंड पाल यहाँ पे चेंज आएंड ट्रांजिशन की अनर्जि़ नेंज़ आर्के इस्पेक्टर्ड चेंजिस आपको देखने को मिल सकते हैं आज हम यह देखेंगे ओके सो रीडिंग स्टार्ट करने से पहले गाईज अगर आप न्यू हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को बेल एकन को दबा के ओल पर सेट कर दो सो अगर आपको पर्सनल रीडिंग लेनी है तो आफकोस आप मुझे इंस्टाग्राम पे ही डियम करना इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है टाइम्स चाम्स के ज़स्ट बही या फिर आप लोग उपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हूँ सो स्टाइट कर लेते हैं आपकी रीडिंग को फर्स्ट फाल से इनर पावर से ओके सो फर्स्ट फाल अगर आपने इनर पावर कार्ट को पिक्क है या आपकी डेट अफ वर्थ हिन में से है 2, 11, 5, 9, 3, 17, 7, 21, 13, 19, 25, 23, 29, 27 सो आपके लिए फर्स्ट फाल थी ओके सो यहां पे गाईज अगर आपने भगवान शिव के ही कार्ट को चूज किया है कि आपको मन में था कि हांजी, intuitively आपको इसी कार्ट को पिक करना था तो आपके लिए फर्स्ट फाल होगे सो यहां पे सबसे पहले तो गाईज यह एनर जिज दिख रहे हैं भगवान शिव जो हमारे डिवाइन फादर है परम पिता परमात्मा है जो हमारे हाना सो वो गाईज आपकी लाइफ में बहुत हल्प करने वाले हैं आने वाले टाइम में आपकी लाइफ को क्रियेट करने में आपकी हल्प करने वाले हैं सो आपको कहा जड़े आप ठैंक्स के यह यूनिवर्स को कि scientist ने भी बूला है कि Om Mantra की धबनी ही सुनाई दी जाती है ओके सो यहां पर Om Mantra ऐसा ने कि भगवान शेफ का यह लगा लो हांना फॉर एक्जमपल गाइस यह तो scientist ने भी बोल दिया है ना प्रूफ कर दिया है तो अफकोस आप Om Mantra chant कर सकते हो को चाहे कोई भी धर्म के हो कोई भी जाती के हो आप ठीक है सो अफको yeah अपर यह नर्जीस है universe की universe के साथ आप्लोग प्रेंक कर लेते हो अपनी आपकोवे तो उस वजह से आपको मैं बोलरहे हूं ओके वेट अमिनेट तो यहां से गाईज आपके लिए क्या एनर्जी आ रही हैं आपके लिए उनिवर्स आपको क्या बताना चाहते हैं इस चाहिए आपकी लाइफ में कौन से बड़े अनेक्सपेक्टर चेंजिस आपको देखने को मिलने वाले हैं फिर्स कार है यहां पर सेवन अफ कप्स ओके क्वीन अफ वार्ण ओके जी और एस अफ पेंटिकल्स है यहां पर ग्रेट दवर्स कार इस है गाईज ओके ग्रेट ग्रेट फिर्स कार इस सैवन अफ पेंटिकल्स और सेकेंड कार्ड है यहां पर दवर्स कार्ड बॉर्टम अफ पेंटिकल्स मिलने जिसका है नाइन ओफ पेंटिकल्स क्योंकि ग्रेट सो फर्स पाल आपके लिए क्या आ रहा है ना भगवान शेव यहां फिर्स पाल आपके लिए कौन से बड़े अनेक्सपेक्टड चेंजिस आने वाले हैं सबसे पहले तो आपके सामने ऑप्शन आई होंगी यहां तो इस चाइम भी आपके पास किसी सिचुएशन में अगर confused हो तो of course आपको होगा कि कोई आपकी help कर दिया किया रहा है तो यहां पर ऐसा हो सकता है कि आपकी life में यह बड़े unexpected changes हो क्या आपके पास starting से ही बहुत options आती हैं और आप किसी ना किसी की help लेते हो उन options में से choose करने में के लिए चाहिए अपने family में किसी की member लेली ममा पापा भाई ठीक है sister so of course हर time तो वो आपकी हर एक situation में guys help नहीं करने वाले है so एक बड़ा change हो सकता है unexpected कि आप ही अब अपने decisions लेने लग जाओ आप ही अब अपनी life में क्या हो रहा है उसके बारे में सोचने लग जाओ queen of funds है आप अपनी authority मल आप अपनी responsibilities लेते हो दिख्रो बहुत intuitive हो आप लोग अपने intuition का use करते हो दिख्रो इस चीज के लिए and yes आप आप बहुत attractive बनते हो दिख्रों गाईज बहुत सारे लोग आपकी तरफ आना चाहते हैं ठीक है यहाँ पे money wise अगर कोई issue था ना आपकी life में financially आप सफर कर रहे थे बहुत time से आपको था के मेरी life में ऐसे पैसा है इधर से पैसा है उधर से पैसा है बट क्या हो रहा यहाँ पर आपकी तरफ कोई पैसा नहीं आ रहा था ना patience रखना पड़ रहा था यहाँ आपने अपनी तरफ से तो 100-200% दे दिया अपर आपकी तरफ कुछ नहीं आ रहा था ना so यहाँ आपकी तरफ क्या है guys अभी क्या आ रहा है unexpected money ठीक है पैसा आ रहा है जो भी आपने hard work किया है चाहे आपने साथ pentacles का ही hard work किया अब आपको unexpectedly ही आप फिर से new beginnings के उपर पहुंच गयो ace of pentacles आपकी life में नई शुरुआत आते होई दिख रही है नई शुरुआत guys कैसे हो सकते है कि yes आपकी life में new beginnings होई and then after that आपको money भी receive होगी then after that आपने अपनी life में जो सोचा था वो करने लग गए हाना तो आप traveling भी करते हुए दिख रहो गाइस यह बड़ा unexpected change तो वैसे इसको नहीं कह सकते है बसे इसको change कह सकते है कि यह आप नहीं कि travel करो यह बड़ा unexpected change अभी मेरे माइन में क्या हो सकता है traveling से related कि आप drive करके जा रहे हो वहाँ पर अगर आपको driving नहीं आती है गाइस तो don't worry आने वाला टाइम ऐसा आजाएगा कि आपको ही drive करना पड़ेगा ठीक है आप चाहे कैसे भी करो पर आपको driving करने होगी चाहे short distance में जाना पड़े आपको अपना ही vehicle लेकर जाना पड़ेगा यहां पे word card long distance से बहुत सारे लोग आपकी तरफ आते में बहुत सारे आपके cycles complete हुए हैं और होने वाले हैं शाइद आने वाले टाइम में को एक unexpected आपका cycle complete हो जाए मतला आपका वो timing खतम हो जाए जो आपने सहना था साथ में होता है धाई साल धाई साल हाना ऐसे कुछ होता है धाई-धाई-धाई साल के तीन पार्ट्स बनते हैं वो धाई साल का पीरड एक खतम किया अब उसमें आपको अच्छा अच्छा काम सब कुछ यहां तो उसके उसके अंदर सर्फ से 50-50% होता है 50% आपको hard work करना पड़ेगा 50% आपको अच्छी अब क्या होगा अब सेकेंड अच्छी फेस में आपको 25% hard work करना है 75% आपको उस hard work से benefit मिल जाएगा थर्ड वल्य में क्या करना है सरफ कोई जाधा hard work नहीं करना 5-10% जो normal लोग करते हैं वो hard work करना है 90% आपको benefit मिलेगा इतना मैं बस example दे रहे हूं सो गाईज वही चीज़ है कि unexpected change होने वाला है आपकी income में भी यह भी हो सकता है यहाँ पी आपकी financial health बहुत अच्छी होते हैं दिख पारियो मैं financially बहुत अच्छा grow कर रहे हूँ आप and इसका major रताना ही यह है see this यहाँ पे भी new beginnings है यहाँ पे भी new beginnings है and इसके just नीचे guys nine of pentacles की ace of wands था तो यहाँ पे भी new beginnings ही का card है so of course नई शुरुआत आपको देखने को मिलने वाली है financially भी passionate भी आप बहुत दिख रहे हो financially बहुत अच्छा आप grow करने वाले हो यहाँ पे okay financial stability आपकी life में आ रही है growth दिख रही है आपकी life में okay and yes आप freedom फील करते हो दिख रहे हो guys okay freedom यहाँ पे आपको मिलने वाली है so आपके लिए cancer sign, Taurus, Capricorn most important राशिगा हो सकते हैं या फिर Taurus, Leo, Cancer, Scorpio and Sagittarius, Capricorn and Aquarius यह राशिगा आपके लिए important हो सकते हैं आपके sun, moon, rising and north node के लिए so यहाँ से क्या energies आ रहे हैं wow wow guys यह खुद card निकल कर आया है okay so universe का card अगेन आ चुका है the word card भी universe card ही है so the universe card अगेन आ चुका है यह सबसे पहले तो यही show कर रहे है कि आपकी life में आप travel भी कर सकते हो ठीक है आने वाले राय में यह long distance travel है travel तो है long distance travel okay so traveling यहाँ पर आप लोग कर रहे हो कहीं दूर जाने के बारे में सोच रहे हो ठीक है या तो यह hilly station होता है या गूमने के लिए जा रहे हो या वैसे किसी को मिलने जा रहे हो अपने friends को अपने colleagues अपने like रिष्टेदारों को relatives को अपने boyfriend girlfriend को आप मिलने चाहरे हो so वह सब चीजें इसके अंदर आ जाती है ठीक है in general sense आप कहीं न कहीं travel कर रहे हो and yes guys आप patience रखते हो दिखते हो बहुत सारी चीज़ों में money में भी बहुत सारी चीज़ों में आपने patience रखा भी अगर past में तो आपको कहा ज़रे आपका crown chakra open हो रहा है आने वाले टाइम में आपको patience नहीं रखना पड़ेगा ठीक है आपकी जो विश है वो fulfill होते हुए दिखेगी आपको moment choices and decisions काई आपकी intuition भी यहां पर उपन हो sorry increase हो रही है आपका crown chakra open हो रहा है guys and आपकी सामने बहुत सारी moment choices and decisions आपको देखने को मिल सकते हैं guys okay and prosperity begins again is of pentacles का card है अलग deck से so guys यह तो सबसे पहले यही शो करता है कि आपकी life में financial stability आते हो दिख रहे है सो यह आपके लिए बड़ा unexpected change हो सकता है one number twenty one number seven number two number आपके लिए important हो सकते हैं also three number okay so यहां पर है trapped in fear so bottom of the deck guys यहां पर आपके लिए है wisdom so wisdom की energies show करते हैं knowledge knowledge is really very important for everyone okay so आप कहीं न कहीं knowledge evil भी बनते हो दिख रहे हो knowledge evil भी बनते हो दिख रहे हो बहुत सारी information लेते हो दिख रहे हो बहुत सारी चीज़ों के त्रूप and guys also trapped in fear की energies यही show करती है कि आपकी life में कहीं न कहीं आप लोग trapped हो रहे हो डर है आपको किसी चीज़ का या फिर आपको इस चाम को इस ना किसी वजह से आपको stress है tension है so आप उस situation से बहार निकलते हो दिखोगे ठीक है so यह आपके लिए energies 8 number 5 number 1 number 21 7 3 2 यह numbers आपके लिए important हो सक सब्सक्राइब करते हैं okay so यहां से गाइस लास्ट में मैं देख लेती हूं आपके लिए कौन से spirit guides या spirit guides रहन देते यूनिकॉन की तरफ से masses देखते हूं आपके लिए सब्सक्राइब करते हैं so guys मैं at the time मेरे पास cards पड़े होते हैं मैं at the time ही सोचती हूं अगर मुझे लगता है कि नहीं मुझे वाइव नहीं आरी इन cards को ठाके तो जो मुझे cards खीषते हैं अपनी तरफ तो मैं वही cards लेती हूं ठीक है guidance के लिए सो इन्हों ने कहा कि पहले मैंने देखो आपके लिए guidance के लिए अलग deck लेना था but yes इन्हों ने कहा मुझे आना है ठीक है सो यहां पर आपके लिए unicorns का क्या message है सो cosmic emerald 31 number आपके लिए important हो सकता है 4 number also so create कर ये perfect health for yourself assess करो divine abundance okay so अपनी life में assess करो divine abundance को create करो अपने लिए perfect health आपके लिए emerald बहुत helpful हो सकता है आपकी health के लिए अच्छा हो सकता है also यहां पर आप देख सकते है 31 13 31 13 guys ये mirror number है okay आपके लिए important हो सकता है number 31 13 so आप search करना YouTube पे okay so creative solutions guys आप doctor हो सकते हो मुझे यहां पर doctor की भी energies दिख रही हो के think outside the box view things from a higher perspective so यहां पर आपको कहां चाहरे थोड़ा सा outside the box सोचने के कोशिश करो ठीक है मतलब कुछ new creativity करो creative thoughts ले कि आओ आपको मिलते हुए भी दिख रहे आने वाले time में creative solutions okay आपकी problems के लिए या आपको किसना किसी चीज का solution चाहिए मिल चाहेगा okay creative होगा वो बहुत जार okay so view things from a higher perspective so चीजों को सबसे higher perspective की तरफ लेका जाओ मतलब होता न कि हम वैसे सोच लेते कि यस ऐसा हो ही जाएगा कोई बात नहीं हो जाएगा so वैसे नहीं सोचना है आपको यह बोला जा रहे यहां पर थोड़ा सा कुछ बड़ा सोचने के कोशिश करो बड़े पैमाने पर सोचने के कोशिश करो like for example आपने सोचा इतना सा घर पचास गज़ का बड़ आप सोचो डेड़ सो गज़ का तभी आपको मिलेगा ना कभी ना कभी तो पचास का सोचो के पचास तक ही रहे जाओ क्या आप ता बीस थी इसके तक ही रहे जाओ मतला for example दे रहे हो ठीक है बट यस क्या आपता आप सोचो उपही 500 गज़ का घर होगा मेरा ऐसे बैस यह वो होगा उसमें क्या पता आपका वो ड्रीम पूरा हो जाए हाना हजार गज़गा सोच लोग दो वह आपके उपर है बट यस मैं बस यही बोलना चाहते हो कि यह थोड़ा सा बड़ा सोचो ड्रीम बिग मैनिफेस्ट यह ड्रीम अपने मैनिफेस्ट करने की कोशिश करो ड्रीम पर जो सपने हैं मैनिफेस्ट करो फोकस और विजन सीग सैटिसफेक्शन और इंड नेफ यूस मैनिफेस्ट करते हो फोकस यहां पर फोकस करने के लिए बोला जारे हो शीक्स करने के लिए बोला और यहां पर नियू मून की नियू मून आपके लिए बहुत इफेक्टिव हो सकता है और यहां पर कहना चाहती है डिवाइन पोटेंशल सो अगर आपको लगता है कि यह आपके ड्रीम्स पूरे नहीं हो रहे हैं कि आप तक क्या लिखा है आपके डिस्ट्र में गाइस भगव कर भी कर सकते हैं अगर एक बार में ही सोचें ठीक है तो यहां पे फुलफिल यूर ड्रीम्स आपके ड्रीम्स आपके creative solutions आपको मिलते हों दिख रहे हैं ऐसी कौन सी चीज़ें जो आपको नहीं मिल रही है सब भी चीज़ें मिल रहे हैं आप creative भी हो रहे हो आपके life में आपके dreams भी फुल्फिल हो रहे हैं आप जो manifest करें वो हो रहे हैं आपको घर बार शादी बच्चे ठीक है सो पैसा सो सब कुछ हो रहे हैं आपकी life में divine भी यहां पर है divine potential की energies भगवान की energies आ चुके हैं यहां पर ओके यहां पर सभी सभी चीज़ें मुझे यहां पर दिख रहे हैं आपके लिए आती हुई and yes love grace be your divine essence dissolve all in grace so guys प्यार भी आपकी तरफ आ रहा है यही चीज़ रहेगी थी मैं सोची नहीं थी कि love की energies नहीं आई है यहां पर rose pink rose यहां पर love को ही show करता है आपकी life में love life में भी बहुत सारे changes आपको देखने को मिल सकते हैं एक और card ले ही लेटियो में है एक last आपके लिए energies देख लेते हैं उससे पहले guys reading को like करके subscribe करके चैनल के bell icon को दबाके all पे set करके देना guys personal reading अगर आपको लेने तो आप मुझे सीधा Instagram पे DM करना उसका link description में ही Instagram का okay okay so यहाँ पर last card आपके लिए okay so आप spiritual warrior बनते हो दिख रहे हो guys okay spiritual warrior की energy देख आप एक wise leader बनते हो दिख रहे हो और show भी करो आपको जा रहा है यह सब चीज़ें command करो universe को okay and bottom of the deck आपके लिए है unicorn portal so focus your light focus your light listen for a message so अपनी रोशनी को focus करने कोशिश करो meditation के time and listen सुनो guys जो भी आपको message दिया चारहे universe की तरफ से okay and यहाँ पर दो unicorns है तो of course यहाँ पर भी loin है यहाँ unicorn है उनका baby है यहाँ ठीक है यहाँ पर एक sheep की थरह baby बैठा है so यहाँ couples दिख रहे है guys couples आपको पता है guys क्या होता है couple यहाँ पर भी है यहाँ पर भी दो जानवर है तीन okay so guys couples यहाँ पर important हो सकते हैं बच्चे घर ठीक है गाड़ी यह सब चीज़े important हो से हैं guidance है आपके लिए okay so आपकी तरफ आपके soulmate आ सकते हैं ठीक है आपके twin flame हो सकते है जिन से आपका दल से दिल का नाता हो वो हो सकते हैं so anyways guys अगर आपको पसंद आई हो reading like this reading subscribe to this channel hit the bell icon guys okay and अभी के लितना ही हरमादेव रादे रादे गॉद्बस्टर विवान so hello everyone guys हरमादेव रादे रादे guys कैसे हो आप सभी लोग guys I hope आप सभी लोग अच्छ हो कर अपनी life में भी आगे पट रहे होगे so second pile जिनकी rate of birth हिन में से आती हैं जिनोंने भी changes and transition का आ रिया Archangel Ezreal को चूज किया है तो आपके लिए second pile थी okay so यहाँ पे guys आपके लिए change and transition की energies है सबसे पहले तो guys आपकी life में यही reading आज का topic है आपकी तरफ कौन से बड़े unexpected changes आपको देखने को मिलने वाले हैं so यहाँ पे आपके लिए main energies ही है आई है Archangel Ezreal की so यहाँ पे आपको बोला चाहिए thank you Ezreal for leading me safely through this change so आपकी life में जो भी changes आ रहे है guys उसमें आपकी help करने के लिए Ezreal यहाँ पी है so यह आपकी help करेंगे आने वाले time में so अगर आपको कहीं भी कोई भी जरुद कहीं भी आपको जरुद पड़ी Ezreal की so आप इनसे help मांग सकते हो अगर आपको कहीं ना कहीं अपनी life में changes चाहिए ठीक है and transition चाहिए आपको अपनी life में then definitely आप इनको बुला सकते हो ठीक है like इनके लिए meditation करनी पड़ती है guys अगर किसी भी Archangel को बुलाना है तो अपनी wish बोलनी है उस Archangel को बुलाना है like आपको अपने heart chakra को heal करना है then Archangel Raphael है आपको अपना crown chakra open करना है आपके लिए Archangel Uriel, Archangel Michael यहां पी आपके base chakra को strong करते हैं Archangel Uriel आपका जो second chakra होता है, sacral chakra उसके लिए beneficial होते हैं so आप ऐसे prayers कर सकते हो इनको like for changes and transitions in your life you call Archangel Azriel so यहां पे tarot के through देख लेते हैं सबसे पहले आपके life में कौन से big unexpected changes आपको अपने love life, career, marriage और money में देखने को मिल सकते हैं second part so of course guys यह general reading है please अगर आप कहते हो comment section में आके ma'am हमारी life में तो कुछ नहीं हो रहा हमसे match है नहीं हो रहा ठीक है कुछ चीज़ें आपके साथ होती होंगी बट आप भूल जाते होगे reading सुनकर है then definitely बाकी guys यह general reading है so keep an open mind जो लोग personal reading लेते हैं उनसे पूछे जाकर के उनसे match होती है या नहीं reading वाओ आपके लिए टॉरस वर्गो केप्रिकॉन एडीस लिव से जुटिरियस कैंसर स्कॉट पर पाइस राशी इंपॉर्टन हो सकती है also यहाँ पर एस ओफ पेंटिकल्स है means टॉरस वर्गो केप्रिकॉन and यहाँ पर आपके लिए temperance काड आ चुका है and last card आपके लिए क्या है so guys reading को like जरूर करना subscribe कर लेना channel को and guys also अगर आपने जून मंत की predictions अपनी हर एक जुड़ेक sign के regarding देखने detail में then definitely आप channel को पहले तो subscribe कर लोग कि 5 readings ही मैंने डाली है अभी तक वर्गो, Taurus, I think Gemini, Cancer and one more okay so मैंने वो डाल दी है आप check out कर लेज़ेगा June मंत की predictions बागी कल June मंत की भी reading करती है and also guys आपको अगर देखने है अपने मुलांग के अपनी destiny की reading तो आप वो भी check out कर सकते हो okay channel पही जाके so यहाँ पे the high precious bottom of deck और middle energies यहाँ पे है four of cups की so यहाँ पे आपकी life में four four number important हो सकता है यहाँ पे four number two times आया four of cups or four of pentacles so guys मुझे ऐसा लग रहा है आपके सामने बहुत सरी options थी past में बहुत सरी options शीक है आपके पास लगा लो चलो ठीक है three four लगा लो options but आपना अपने comfort zone में बैठे होए थे चाहिए रिष्टे हो सकते हैं चाहिए करियर के लिए options opportunities उसने तीन चार options थी but आपना अपनी safe place पे बैठे होए थे comfort zone में अपने बैठे होए थे उस वज़ह से guys four of pentacles की energies में आप रहे and then guys आपकी life ये patience आ गया अब आपको मैं देख पार हूँ कि patience रखना पड़ेगा जितने जल्दी चीज़ मिल जाए इसको ले लो नहीं तो guys पर patience रखना पड़ता है so have patience अगर आपको लगता है आप patience रख सकोगे then definitely आप रखिए ठीक है and yes ace of pentacles है so of course आपके लिए ये है कि unexpected money आपको देखने को मिल सकते आने वाले time में कौन से बड़े unexpected changes होंगे ये होगी unexpected money कोई नों की function होता है कुछ भी हो सकता है so यहाँ पर unexpected money आपको देखने को मिलने वाली है eight of wands है ये show करता है messages and calls को so of course आपकी तरफ या तो नए clients आ रहे है जो unexpected money के रूप में आ सकते है ठीक है बहुत सारे messages calls आपको आने वाले हैं आपके partner की तरफ से आपके clients हो सकते है new okay जो आपकी तरफ आना चाहते है and of course guys ये मुझे ज़्यादा तर financially ही दिख रहा है ठीक है financially ही आपको बहुत सारे messages calls देखने को मिल सकते है finances आपके बढ़ने वाले हैं okay because यहाँ पर nine of pentacles है बहुत आप लोग guys down to earth मुझे दिख रहे हो आपका business grow कर रहा है अच्छे से and also आप लोग अपनी life में अच्छे से आगे बढ़ रहे हो बहुत सारे नई clients आपके साथ जुड़ने वाले हैं ठीक है अगर आप comfort place जून रहे थे अपने लिए अभी तक तो guys वो आपको देखने को मिल सकते है नेक्स पेक्टर लियो के and yes आपके लिए financial gains आते हुए दिख रहे हैं six of cup soulmates energies हैं यहाँ पर soul family यहाँ पर soulmates important हो सकते हैं यहाँ आपके life में कोई soulmate आ सकते हैं आपके partner ही soulmate हो सकते हैं आपके okay so यहाँ पर high priestess है तो आप बहुत intuitive भी होते हो दिख रहे हो वो में grenade की energies है काई साथ में so of course आपको healthy खाने के लिए भी कहा जड़ा I don't know why but yes आपके लिए यह भी है कि आपकी life में कहीं न कहीं आप लो high priestess की energies में भी हो ठीक है आपकी life में कोई भी issue नहीं है आप intuitive हो बहुत justice lover हो आप okay and yes यहाँ पर guys आपके लिए यही नेर्जिस थी unexpected money थोड़ा सा patience रखे सबको सही होगा अपने comfort zone को छोड़िए और आगे बढ़िए आपकी तरह बहुत सारे business calls या messages या clients यहाँ वैसे ही आपकी life में बहुत कुछ हो रहे यहाँ पर ही ठीक है and also आपकी life में financial gains आप वाले टाइम में okay and June month भी आ रहा है तो यह June month के अंदर या मुझे दिख रहा है यह June month अक्तूबर सॉरी जून अगस्त और सप्टमबर यह तीन महीने important आपके लिए हो सकते हैं कि सब्सक्राइब यहाँ पर आपके लिए देख लेते हैं और क्या energies आ रहे हैं so okay so guys अगर आपको personal reading लेनी होगी या कोई भी तरह का crystal buy करना होगा like personal reading love, career, money, pregnancy okay या ऐसे bracelets चाहिए आपको जो आपको anxiety से दूर रखें, negative energy से दूर रखें आपके career में growth हो, आपकी life में growth हो, आपके money, finances से growth हो, आपके married life में growth हो, so वो सबी चीज़े यहाँ पर आपकी life में आपको मिलते हो देख रहे हैं so यहाँ से देख लेते हैं क्या energies हैं आपके लिए so awareness की energy से यह शो करता है आपकी life में, कहीं न कहीं आप बहुत intuitive होते हो, aware होते हो, देख रहे हो बहुत सारी चीज़ों के लिए and बहुत इसरा आप manifestations करते हो, देख रहे हो guys अपने लिए and वो सब चीज़े manifest होते हो देख रहे है, because आप लेकर लेकर आपको कही चीज़ चाहिए कोई, आप सको लेकर भूल जाते हो, let it go guys so अगर इसमें भी LOA को यूज़ करना इतना असान नहीं है, बट असान भी है so अगर असान मैं क्यों बोले हो, because आपको ज़स सोच कर भूल जाना है, किसी चीज़ के पार में के आपने कुछ चिपाया भी था so वहाँ पे guys, चिपाया कहा रही हूँ, but yes, अगर आपको कुछ लेना है, anyways, मैं थोड़ा सा खुद ही उल जगी है न, अपनी example में anyways guys, यहाँ पे shadow card है, so बस मैं यह कहना चाहती हूँ, कि आप बहुत manifestations कर रहे हो अपने life में, and manifestations के through guys, जो भी आप मांगोगे आपको वो मिल रहा है, ठीक है, आप एक manifestor हो, आप बहुत balanced energies में रहते हो, आपके पास हर एक tool है, आप अपनी life में जैसे मज़ी आगे भढ सकते हो ठीक है, and यहाँ पे moon card है, दोनों ही major रखाना आ चुक है, magician and also moon, so moon guys, full moon के energies हैं, आपको बहुत important role play कर रहा है, moon यहाँ पे आपकी life में, आपके twin flame से भी आपकी मुलाकात हो सकती है, आने वाले समय में, okay, so यहाँ से देख लेती हैं, और क्यार है आपके लिए, so destiny, guys, किस्मत बहुत बड़ी चीज़े, आपको यह बोलना चाहते हूं, destiny is really very important, guys, यहाँ पे आपके लिए destiny, destined चीज़ें आपकी life में होते हैं, देख रहे हैं, ठीक है, आपके life में ऐसा कुछ चीज़ें हो रही हैं, जो आपके लिए, मतलब पहले से ही तै है, okay, and यहाँ पे, oh my god, guys, I don't know why, but आपको तो पता नहीं होगा ना, मेरी intuition बोल रही है, मैं, yes, ऐसे बैठी थी थी ना, अभी just, तो मैंने जब destiny का काड़ा है, तो मेरे आँखों के सामने, just मैंने close कर रखी थी, आँखे, अभी भी close रहे हैं, but yes, मेरे सामने एकदम से टावा काड़ा है, पता नहीं, guys, okay, और वो इस चेक से नहीं था, इस चेक से था, तो of course, आपके लाइफ में unexpectedly बहुत सारे changes आने वाले हैं, and unexpectedly आपका खुद का लाइफ में, ऐसा हो सकता है, हिल गी आपकी लाइफ, okay, but yes, आपको कहा चर आपकी लाइफ में, कहीं न गहीं, disruption देखने को मल सकते हैं, ठीक है, इसा दिख रहा है, beauty दिख रही, okay, so, bottom of deck, emotional loss, so, यहां मुझे दिख रहा है कि, yes, आपकी लाइफ में, कहीं न गहीं, यह जो big unexpected change है, कहीं न कि आपको hurt भी कर सकता है, जरूरी, ने कि सभी चीजों में, आपको happy-happy ही मिले, but yes, कहीं न कि hurt भी हो सकते हो, आप लो, but yes, anyways, अपन reading पसंद आई हो, so, guys, like this reading, and also, यहां पर आपके लिए है, guidance, okay, so, guidance देख लेते हैं, आपके लिए क्या है, last में, guys, guidance आपके लिए क्या है, कौन से बड़े unexpected changes आपको देखने को मिल सकते हैं, कौन से आपको बड़े changes देखने को मिल सकते हैं, okay, so, यहां पर signs from heaven, so, आपके लिए, thank you, heaven, for sending me reminders of your presence, so, आपके लिए, guys, कोई नों के आपको signs दिए जा सकते हैं, universe की तरों से, like, आपको angel numbers देख सकते हैं, आपको ऐसे, like, कहना, क्या कह सकते हैं, इसको, guys, इनका मैं नेम भूलगी, फर, ठीक है, खंब, पंजाबी में खंब कहते हैं, ठीक है, anyways, guys, कभी कभी ऐसा होता है, मेरे mind में कि, yeah, skip हो जाते हैं, words, okay, so, that's the reason, क्योंकि, बहुत कुछ बोलना पड़ता है, बहुत सारी चीज़े होती है, I don't know क्यों, मैं आपको बता भी रही हूँ, but yes, अगर हो गया हो गया है, so, science from heaven, guys, for you, so, आपको कुछ ना कुछ दिख सकता है, आपके पास, guys, कुछ भी चीज़ें आपकी गिल सकती है, universe की तरफ से कोई नो कोई message आपको, कोई birds आपकी सामने आ सकते हैं, उसकी time, ठेक है, या life में कुछ ना कुछ आपको ऐसा दिख गया है, जो आपके related था, like, phones भी आजकल वैसे, Google ने सब को set कर दिया है, हर एक आपने हाना, अगर आप कहीं कुछ सेर्च करोगे, वो दूसरी आप में भी आही जाएगा, but anyways, यहां पर यह दिख रहा होगे, यह coincidences नहीं होते थे पहल है, but yes, अभी तो होने, अभी तो real life में ही बहुत को चल रहा है है, so anyways, guys, the inner voice के energy, आपको science heavens के through भीज़े जा रहे है, like, आपको सोते टाइम आपको कुछ ना को science मिल सकते है, but yes, the inner voice, thank you angels for guiding me through my inner voice, so thanks के angels को के वो आपको guide कर रहे हैं, आपके inner voice के through, आपको अंतर मन से आवाज ही आ रहे हैं, वो सब चीज़ों के, okay, choose करना है नहीं, and connect with music, guys, थुड़ा सा connect करने के लिए, आपको कहा जा रहा है, yes, music के साथ connect हो, thank you angels for inspiring me through music, because यहां पे कुछ ना कुछ messages, guys, आपको देखने को मल सकते हैं, music के through, like, कोई गाना एकदम से चल पड़ा, और वो आपकी life के हो रहा है, okay, so definitely, so यहां पे move your body, so अपनी physical, जो condition है, उसको यहां पे worse मत होने दो, ठीक है, अपने physically, physical रहो, ठीक है, हर टाइम, बल्ला, physically work करो, हर एक काम भाग दोड़के करो, ठीक है, एक जगा से दूसरी जगा चल के जाओ, जल्दी-जल्दी, and definitely ऊपर नीचे, लाइक है स्ट्रेयर से उपर नीचे होते रहो, ठीक है, and yes, so that आपके move करे body, so that guys, thank you angels for motivating me to move my body, and also energy, so आपके energies भी guys, उससे खतम होगी, कम होगी, ठीक है, so that's the reason, and also अपनी body का ख्याल रखो, and motivate करो, अपने आपको हर टाइम के, yes, आपको यह करना है, यह करना है, ठीक है, so music lover guys, आप लोग बन सकते हो, आने वाले time में, अगर अभी तक नहीं थे, तो आने वाला समय ऐसा दिख रहा है, so यहाँ पर last card आपके लिए था, archangel Michael ही यहाँ चुकी है guys, आप protected हो guys, okay, so you are protected, archangel Michael, thank you Michael for surrounding me with your protective light, so thanks के यह Michael को, yes, वो आपको surround कर रहे है, protective light के through, okay, and bottom of it है guys, यहाँ पर spiritual gifts, आपको spiritual gifts देखने को मिल सकते है, universe की तरफ से, and thank you Razial for helping me channel my thoughts and talents, so thanks के archangel Razial को, वो आपकी life में help कर रहे है, कैसे help करें guys, आपको अपने channel करने के लिए, अपने gifts को, अपने talents को, talents आपके सामने आ सकते हैं, आपको अपने gifts पता चल सकते हैं, के मेरे अंदर ये खूबी है, मैं एक, ऐसे कर सकती हूँ चीज, ऐसे कर सकती हो, okay, so यहाँ पर वही चीज मैं बता रहे हूँ, anyways guys, अगर अपने करते हैं, अपने के लिए आपके लितना ही, हरा महादेव, राते राते, गौडबस रिववान, बाई guys